तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है दोस्तों। आपने भिंडियाँ तो बहुत ही खाई होंगी, लेकिन आप भिंडी के पौधे के बारे में जानने का प्रयास प्रयास नहीं किए होंगे। लेकिन दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से भिंडी के पौधों के विषय में जानकारी देने का प्रयास करेंगे। तो ये देख सकते हैं, ये भिंडी का फल होता है, कुछ इस तरह से लगा हुआ होता है और इनको जो तोड़ने की प्रक्रिया होता है, आप ग्लव्स पहन के तोड़ सकते हैं। चूँकि आप बहुत ज़्यादा मात्रा में नंगे हाथों से तोड़ाई करेंगे तो आपको कांटे लगने की भी बहुत कांटे लगने का बहुत ज़्यादा चांस रहता है, जिसके कारण इसको ग्लव्स लगा के तोड़ाई किया जाता है। और इसमें देखिए दोस्तों फूल भी लगा है, ये फूल अब कल झड़ के दोस्तों इसमें फल आ जाएँगे और ये एक और फल लगा है। तो इसी में दोस्तों लगभग तीन फल लगा हुआ था और एक अभी पौधे की बात करें तो वो लगभग बीस से बाईस फल दे चुके हैं और बहुत जल्दी ये जो प्रक्रिया है ये पैंतीस से चालीस फल देते हैं दोस्तों। जिससे जैसे इसकी हाइट बढ़ती जाती है वैसे वैसे ये फल देते रहते हैं। और ये पूरा लगभग एक एकड़ का भिंडी का प्लॉट है और इनकी जो फल लगने की शुरुआती दौर है दोस्तों, ये लगभग चालीस से पैंतालीस दिन में अलग अलग वैरायटी के जो भिंडियाँ हैं वो शुरू हो जाती है और कुछ इस तरह से दिखाई देती है। बाकी ये दो पत्ते से स्टार्ट होकर लगभग बीस बाईस पत्ते होने के बाद फल देने शुरू हो जाते हैं और ये निरंतर फल देते रहते हैं जब तक आप इसको जड़ से उखाड़ के समाप्त न करें। बहुत दिनों तक लगभग देखा जाए तो एक सौ साठ से एक सौ अस्सी दिन जो इनका फल देने की संख्या बनी रहती है, कोई ना कोई जो पेड़ है वो फल देते रहता है। और ये था दोस्तों भिंडी के विषय में जानकारी। और जो फूल है देख सकते हैं, ये जो फूल देख रहे हैं आप, ये लगभग दोस्तों आज सुबह तक गिर जाएगा और इसमें नए फल रूप ले लेंगे। और ये छोटा फल होता है, देख सकते हैं भिंडी का छोटा फल है और इसी में दो ठो फल लगा है। एक फल ये है दोस्तों जो कल तोड़ने योग्य हो जाएगा, अभी फ़िलहाल देख सकते हो कुछ इस तरह से है, लेकिन दोस्तों ये कल तोड़ने योग्य हो जाएगा और फिर उसके बाद दोस्तों ये फल तोड़ने के लिए हो जाएगा। तो जो प्रक्रिया है वो डेली चलते रहता है, अपना पेड़ है जो ग्रोथ लेते रहता है, साथ में जो फल है वो भी देते रहता है। और बाकी दोस्तों हम लोगों ने दो तीन वैरायटी का फल बीज लगाया है भिंडी की, तो दो तीन वैरायटी के पौधे हैं और कुछ इस तरह से इनका नज़ारा होता है। शाम के समय बहुत ही बेहतरीन दिखाई देते हैं जो भिंडी के पौधे होते हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा बेहतरीन दिखाई देते हैं। और कुछ इस तरह से अभी शाम ही का समय है, लगभग चार बज रहे हैं, तकरीबन जो चार है वो बज रहे हैं और कुछ इस तरह से जो पौधे हैं वो दिखाई दे रहे हैं। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं दोस्तों किसी और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तो ये था भिंडी का पौधा, फूल देख सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों किसी और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ।